Hello friend, welcome to study news. आज हम ऐसी नई technology के बारे में जानेंगे जिसे हाल ही में भारत के वैज्ञानिकों ने विकसित किया है। इन वैज्ञानिकों ने ऐसी परेशानी का हल ढूंढ निकाला है जिसे कई डेवलप्ड कंट्री परेशान हैं और इनका हल अभी तक नहीं निकल पाया है। इंडियन साइंटिस्ट ने इस न्यू technology का पैटर्न करा लिया है, जिसके बाद इसे बनाया भी जाएगा। तो चलिए जानते हैं इस न्यू technology के बारे में। सो let us start. कई बार समुद्रों में oil से भरे जहाज़ डूब जाते हैं, जिससे तेल पूरे समुद्र में फैल जाता है और एनवायरनमेंट पर काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। इस फैले हुए तेल को साफ़ करने का कोई असरदार तरीका किसी भी देश के पास नहीं है। जो भी तरीके मौजूद हैं उनमें या तो पानी की सतह पर आग लगाकर तेल को जला दिया जाता है या केमिकल की सहायता से फैले हुए इस तेल को छोटे-छोटे ड्रॉप्स में तोड़ दिया जाता है। इन दोनों ही तरीकों में तेल समुद्र में ही रह जाते हैं और उन तेलों का कोई सही उपयोग भी नहीं हो पाता है। कई सालों के बाद भी इस परेशानी से निपटने का कोई सही तरीका नहीं ढूंढा जा सका है, लेकिन भारत के वैज्ञानिकों ने ये कर दिखाया है। Bhabha Atomic Research Centre के साइंटिस्टों ने एक सुपर ऑब्जर्विंग cotton को डेवलप कर लिया है। इसकी कई खूबियां हैं जिसकी वजह से इसे सुपर कहा गया है। भारत में डेवलप्ड इस cotton का एक ग्राम डेढ़ किलो oil को सोख सकता है और इसकी विशेष बात यह है कि इसे सोखे गए cotton से oil को दोबारा रिकवर भी किया जा सकता है और रिकवर तेल का दोबारा इस्तेमाल भी किया जा सकता है। पूरे विश्व में अभी तक ऐसा कोई मटेरियल नहीं है जो एक साथ दो काम कर सके, मतलब कि जो तेल को सोख ले फिर उसे रिकवर भी कर सके। इस सुपर ऑब्जर्विंग cotton में जब तेल ऑब्जर्व हो जाता है तो उसे कंप्रेस करके या दबाकर आसानी से रिकवर किया जा सकता है। इस सुपर ऑब्जर्विंग cotton को डेवलप किया है भारतीय scientist Subhendu Ray Chowdhury जी ने। इस SuperCotton से पर्यावरण को कोई नुकसान भी नहीं होगा और इस मटेरियल को 50 से 100 बार इस्तेमाल में लाया जा सकता है। सिर्फ पेट्रोलियम ही सोखने के लिए नहीं बल्कि महासागरों की सतहों से कई टॉक्सिन पदार्थों को सोखने में ये सक्षम है। इसका इस्तेमाल भारत की नदियों में जो खतरनाक इंडस्ट्रियल वेस्टेज मटेरियल हैं उन्हें हटाने के लिए भी किया जा सकता है, जो भारत की नदियों को दूषित करते हैं।
Benzene, toluene, Ethylbenzene, chloroform, dichloromethane, phosphate, ये ऐसे केमिकल हैं जो इंडस्ट्रियों के द्वारा नदियों के पानी में मिल जाते हैं, जिससे नदियाँ लगातार दूषित होती जा रही हैं। इन्हें हटाने के लिए ये नई technology बहुत उपयोगी होगी, जो फ़िलहाल भारत के पास है। इस technology के अलावा जो भी तरीके मौजूद हैं उनसे पर्यावरण दूषित होता है, लेकिन इस सुपर ऑब्जर्विंग cotton के इस्तेमाल से ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। और अच्छी बात यह है कि इन सुपर ऑब्जर्विंग cotton को बड़े स्तर पर बनाने के लिए मशीनें भी डेवलप की जा चुकी हैं। इसे भारतीय पेटेंट भी मिल चुका है और इसका इस्तेमाल उद्योग, तेल स्टेशनों में ठोस सतहों की सफाई, सड़क पर फैले तेल को साफ़ करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। इस प्रकार भारत सरकार के स्वच्छ भारत अभियान में ये काफ़ी योगदान देगा। तो ये थी सुपर ऑब्जर्विंग cotton के बारे में important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.